हेलो सो मैं ना विजय। दोस्तों Amazon की Prime Day Sale कुछ ही घंटों में लाइव हो जाएगी। ऐसे में मेरे पास में आपके लिए best laptops that you can buy during the Amazon Prime Day sale. चार लैपटॉप मेरे हाथ में, आठ लैपटॉप यहाँ पे चेयर में पड़े हैं, दो पीछे लगे हुए हैं। तो ये सारे ही जो Laptops हैं दोस्तों, ये मैंने रियल लाइफ में टेस्ट करे हुए हैं, इनके रिव्यू हमारे चैनल के ऊपर लाइव है। तो कोई भी पढ़ी पढ़ाई सुनी सुनाई बातें नहीं कर रहा हूँ, स्पेक्स रीड करके आपको रिव्यू नहीं दे रहा हूँ। ये सारे Laptops जो Best Laptops आप Amazon Prime Day Sale में बाय कर सकते हैं, ये मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस में आपको बताऊंगा। सारे ही प्राइस रेंज भी इंक्लूड करें। चालीस हजार का चाहिए मिलेगा, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, एक लाख तक के, डेढ़ लाख तक के सारे ही Laptops के बारे में हम बात करने वाले हैं आगे इस video में, जिसके लिए video में एकदम एंड तक बने रहिएगा। And having said that, let's get start. अपने दोस्तों हमने एक क्राइटेरिया रखा है कि ये सारे ही Laptops जो मैं इंक्लूड कर रहा हूं उनमें मिनिमम एसएसडी होनी चाहिए। हार्ड ड्राइव आजकल बहुत स्लो हो गई है, एसएसडी मिनिमम रिक्वायरमेंट बन गई है, तो वो सारी Laptops मैंने यहाँ पे इंक्लूड करी है। एट जीबी की रैम मिनिमम होनी चाहिए, चार जीबी वाला टाइम चला गया जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्लो हुआ करते हैं Laptops. आठ जीबी आज की डेट में मिनिमम हमें रिक्वायर होता है। विंडोज यहाँ पे प्री इंस्टॉल्ड होनी चाहिए Laptops के अंदर, और कोशिश करूंगा कि सारे ही Laptops वो वाले रेकमेंड करूं जिनमें यहाँ पे एमएस ऑफिस भी इंक्लूडेड है। अगर वो इंक्लूडेड नहीं होगा तो भाई आपको पायरेटेड वगैरह लेना पड़ेगा, जो कि यूजर एक्सपीरियंस यहाँ पे खराब कर देता है। ऐसे में यहाँ पे अंडर 40,000 जो नंबर वन हमारे पास में लैपटॉप निकल के आ रहा है, जो कि आज की रेट में 35,000 का अवेलेबल है, सेल में बहुत ही इजीली thirty two, thirty three thousand का ये वाला लैपटॉप आपको मिल जाना चाहिए, which is the Lenovo IdeaPad Slim 3 laptop, जो कि यहाँ पे आता है I three eleven generation processor के साथ में, आठ जीबी की रैम, टू फिफ्टी सिक्स जीबी की SSD storage, Windows 11 home, MS Office home and student 2021 यहाँ पे प्री इंस्टॉल्ड है। एसएसडी है तो लैपटॉप बहुत ज्यादा फास्ट चलने वाला है। एंड बिलीव मी गाइस, यहाँ पे थर्टी टू, थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास अगर आपको ये मिलता है तो इस प्राइस सेगमेंट में इससे अच्छा लैपटॉप आपको कहीं नहीं मिल सकता। और मिनिमम ये लैपटॉप मैं आपको रेकमेंड करूंगा, तभी ये video हम इस लैपटॉप के साथ में स्टार्ट कर रहे हैं। अगर इससे नीचे जाते हो तो भाई आपको सेलेरॉन प्रोसेसर मिलता है, बहुत ही स्लो रहेगा, घटिया सी स्पीड दे देगा। तो मिनिमम I three eleven generation मैं यहाँ पे आपको रेकमेंड करूंगा। यहाँ पे हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है, फुल एच डी डिस्प्ले भी मिलती है, कैमरा शटर भी मिलता है, 15.6 इंच का लैपटॉप है तो हमें नमपैड भी देखने के लिए मिल जाता है। तो ये वाला लैपटॉप मतलब बहुत टाइम से मैं रेकमेंड कर रहा हूँ लोगों को, बहुत टाइम से यूज भी कर रहा हूँ, बहुत ड्यूरेबल है, फॉर लॉन्ग लाइफ, जरूर से ले सकते हो। नीचे लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। अंडर 40,000 दूसरा लैपटॉप हमारे पास में अगेन Lenovo की तरफ से ही है। इसमें एक चीज बढ़िया हो गई IdeaPad 3 के कंपैरिजन में, जबकि दूसरी चीज खराब हो गई जिसके बारे में आपको बताता हूं। तो अगेन 15.6 इंच का लैपटॉप है, लेकिन ये वाला इस बार आता है I three twelve generation processor के साथ में, instead of I three eleven generation on the IdeaPad 3 जो मैंने आपको बताया।
ये वाला स्टार्ट होता है अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ थर्टी सेवन थाउजेंड से with the eight G B RAM, five hundred twelve G B S S D storage. लेकिन यहाँ पे इसमें एक डाउन साइड है कि इसमें M S Office, home and student pre installed नहीं आता है दोस्तों। कुछ प्लस पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि यहाँ पे हमें इंटरनेट पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, लैन पोर्ट, जो कि आजकल बहुत ही कम लैपटॉप में हमें देखने के लिए मिल रहा है। मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड है लैपटॉप, बहुत ही रफ एंड टफ बिल्ड के साथ में आता है। तो डेफिनेटली अगर आप एम एस ऑफिस जुगाड़ कर सकते हो बाहर से कहीं से फ्री में या दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपए में, तो ये वाला लैपटॉप आप आइडिया पैड थ्री के कंपैरिजन में पिकअप कर सकते हो for a better performance and for a slightly better build quality. अब यहाँ पे रेंज को थोड़ा सा ऊपर लेके चलते हैं और बात करते हैं Laptops under 50,000 की। यहाँ से ना कंफ्यूजन आना चालू हो जाता है आप लोगों को कि भाई कौन सा प्रोसेसर लिया जाए, बिकॉज इस रेंज के अंदर हमें Ryzen 5 5000 सीरीज मिलती है। अभी जो लेटेस्ट लॉन्च हुई है Ryzen 5 7000 सीरीज भी इस प्राइस सेगमेंट के अंदर मिलती है। I three thirteen generation, I three twelve generation, ये सारे कॉमन प्रोसेसर्स हैं जो कि हमें इस प्राइस सेगमेंट के अंदर मिलते हैं। तो बहुत ही शॉर्टली आपको एक्सप्लेन कर देता हूं कि नंबर वन पे यहाँ पे आई थ्री थर्टीन जनरेशन की परफॉर्मेंस है better than the Ryzen five seven thousand, much better, almost double performance हमें निकाल के देता है I three thirteen generation compare to the Ryzen five seven five two zero processor. तो डेफिनेटली उसको बिल्कुल भी चूज मत करिएगा। Ryzen 5 5000 सीरीज पुरानी हो चुकी है, तो यहाँ पे हम कंसीडर करेंगे आई थ्री थर्टीन जनरेशन को या फिर आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन को अंडर फिफ्टी थाउजेंड। आप इतना पे कर रहे हो तो आपको मिनिमम इतना मिलना चाहिए। तो under fifty thousand number one laptop हमारे पास में निकल के आ रहा है एचपी का newly release HP laptop 15 with the I three thirteen generation processor, जहां पे हमें ये नया सा कीबोर्ड डिजाइन मिल जाता है, बड़ा ट्रैक पैड मिल जाता है। आई थ्री थर्टीन जनरेशन यहाँ पे छह कोर वाला प्रोसेसर है भाई और बहुत बहुत ज्यादा कैपेबल प्रोसेसर है। यहाँ पे eight G B five hundred twelve G B के साथ में लैपटॉप आता है। M S Office home and student यहाँ पे बिल्ट इन है। इस लैपटॉप में हमें कैमरा शटर मिल जाता है, फुल एच डी वेबकैम देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी वीडियो क्वालिटी आपको प्रोवाइड करा देगा। दो चीज इस लैपटॉप में सिर्फ मिसिंग है, एक तो यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलता है, दूसरा यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है। मैंने HP Laptop 15 का राइजन वाला वर्जन चलाया है और बिलीव मी गाइस, मतलब बहुत ही सॉलिड डील है ये। ये वाला लैपटॉप अवेलेबल है फिलहाल 47,000 का, लेकिन मैं बिलीव करता हूं कि Amazon की Prime Day Sale में ये लैपटॉप इजीली आपको 44, 43,000, 45,000 तक का डिस्काउंट के साथ मिलने लग जाएगा। यहाँ पे हमें इसके ऊपर आईसीआईसीआई या फिर एसबीआई बैंक का अगर आपके पास अकाउंट है तो उनके कार्ड से और डिस्काउंट मिलने वाला है। तो ये वाला लैपटॉप ना मतलब बहुत बहुत ज्यादा अच्छी डील निकल के आ सकता है। अब इसमें ना बहुत सारे वेरिएंट्स आते हैं, तो आपको सही वेरिएंट चूज करना है, जिसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आप इस लैपटॉप को परचेज कर सकते हैं। फिर दोस्तों हमारे पास में निकल के आता है डेल की तरफ से, डेल का Inspiron 7420 convertible two in one laptop. Inspiron 7420 दोस्तों यहाँ पे मैं i5 और i7 में तो आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन इसका जो i3 12 जनरेशन वाला वेरिएंट है ना, जो कि काफी अच्छी परफॉर्मेंस अपने साथ में लेके आ जाता है, one of the cheapest convertible two in one laptop है विद the i3 12 generation, जो कि पेन के साथ में भी यहाँ पे आता है, तो आप इसको एज अ टैबलेट जरूर से यूज कर सकते हैं। इस वाले लैपटॉप में दोस्तों हमें पावर बटन के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड भी मिलता है, eight G B RAM, five twelve G B के S S D storage, which makes it one of the best deal you can go for.
इसका लिंक भी दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिलहाल ये लैपटॉप अवेलेबल है फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज के आसपास का, लेकिन सेल में ये लैपटॉप मेरा मानना है कि फिफ्टी थाउजेंड के आसपास का आपको इजीली मिल जाएगा। उसके ऊपर आप यहाँ पे कार्ड डिस्काउंट वगैरह भी अपने लगा सकते हैं ICICI bank and SBI bank के। अब अंडर फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे लास्ट लैपटॉप के बारे में बात करते हैं, जो कि मैं रिव्यू तो कर चुका हूँ लेकिन फिजिकली मेरे हाथ में अभी वो अवेलेबल नहीं है, जो कि है ऑनर का मैजिक बुक एक्स फोर्टीन, जो कि रिफ्रेश होकर आया है इस बार ट्वेल्थ जनरेशन के साथ में, जहां पे हमें एच सीरीज वाला ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है, विच ब्रिंग्स मोर पावर। जहां पे हमें मिल जाती है एट जीबी की रैम, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की फास्ट स्टोरेज, उसकी डिस्प्ले है ना वो आईपीएस डिस्प्ले है, thin and light weight laptop है, सिर्फ वन पॉइंट फोर थ्री किलोग्राम्स का उसका वेट है। तो one of the best laptop रहेगा ऑनर का मैजिक बुक एक्स फोर्टीन परचेस करने के लिए। अगेन दोस्तों उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, इनफैक्ट इस सारे ही Laptops के ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर आपको रिव्यू मेरा चेकआउट करना है इन Laptops का तो आप डेफिनेटली चैनल पे जाके वो भी चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं Laptops under सिक्सटी थाउजेंड के प्राइस सेगमेंट के बारे में, जो कि one of the most popular price segment है, जहां पे हमें आई फाइव थर्टीन जनरेशन वाले Laptops भी देखने के लिए मिल जाते हैं, कुछ गेमिंग ऑप्शंस भी देखने के लिए मिल जाते हैं। तो नंबर वन पे यहाँ पे मैं इंक्लूड कर रहा हूँ अगेन Lenovo के IdeaPad 3 को, जो कि आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के साथ में आता है, which is a ten core CPU वाला प्रोसेसर। एट जीबी की रैम मिल जाती है, यहाँ पे एक खाली स्लॉट भी देके रखा है इस लैपटॉप के साथ में, तो आप यहाँ पे इसको अपग्रेड भी कर सकते हैं। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की M dot two N V M E S S D मिल जाती है, जिसको अगेन आप अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों फुल एच डी डिस्प्ले है, दो साल की वारंटी इस लैपटॉप के साथ में मिलती है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है इस लैपटॉप का। तो one of the most uncompromised laptop इसको मैं बोलूंगा, जहां पे आपको किसी भी फील्ड में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ रहा है, भले ही वो पोर्ट्स हो या फिर हो इस लैपटॉप की बैटरी लाइफ। अगेन चार पांच घंटे के आसपास की इसकी बैटरी लाइफ भी चल जाती है। ये वाला लैपटॉप अभी तक थर्टीन जनरेशन में वाइडली अवेलेबल नहीं हुआ है, तो ये वाला लैपटॉप मैं नंबर वन पे इंक्लूड इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इसका जो प्राइस है वो फिलहाल फिफ्टी थ्री थाउजेंड का है, सेल में पचास हजार तक का जा सकता है इसका price, which makes it one of the most affordable i five twelve generation processor in a reputed brand. फिर यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों थर्टीन जनरेशन के आई फाइव प्रोसेसर वाले लैपटॉप के बारे में, जहां पे हमें देखने के लिए मिल जाता है मेरा one of the favourite Asus का वीवो बुक 15 लैपटॉप, जो कि रिफ्रेश कर दिया गया है with the thirteen generation Intel processor, जहां पे हमें यू वाला ऑप्शन भी मिलता है और एच सीरीज वाला ऑप्शन भी मिलता है। बेसिकली दोस्तों यू वाला ऑप्शन जो होता है वो यहाँ पे ज्यादा पावर एफिशिएंट होता है और एच सीरीज वाला प्रोसेसर ज्यादा परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कराता है। आसूस दोनों ही लेके आ जाता है अंडर सिक्सटी के, जहां पे यू वाला ऑप्शन यहाँ पे आता है आई फाइव थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर के साथ में along with eight GB RAM, five hundred twelve GB की एस एस डी स्टोरेज। इसका कीबोर्ड बहुत ज्यादा सॉफ्ट एंड टेक्टाइल है, इसका ट्रैक पैड बहुत ज्यादा बड़ा है। ये लैपटॉप एलेक्सा के सपोर्ट के साथ में भी आता है और इसकी डिस्प्ले मतलब बहुत बहुत ज्यादा प्यारी है, भले ही आप इसका नॉन ओलेड वर्जन लेते हो। तो ये वाला लैपटॉप स्टार्ट होता है फिफ्टी एट थाउजेंड से, जो कि अभी करंटली इसका प्राइस है। सेल में फिफ्टी फाइव थाउजेंड का इजीली वाला लैपटॉप अवेलेबल हो जाएगा। लिंक यहाँ पे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इस लैपटॉप का भी आपको दे दूंगा। एंड अगेन अगर आपको क्वेश्चन हो तो एमएस ऑफिस इसमें भी इंक्लूड करके रखा है आसूस ने। अभी आप दोस्तों बात करते हैं अंडर सेवेंटी के Laptops के बारे में, जहां पे हमें अच्छे लेवल के गेमिंग Laptops प्रोवाइड होना चालू हो जाते हैं। Definitely you can get a good gaming laptop under 60,000 as well, लेकिन वहां पे हमें 1650 वाला ग्राफिक मिलेगा जो कि थोड़ा सा स्लो है। एंड मेरा मानना है कि यहाँ पे एटलीस्ट 3050 आपको लेना चाहिए इन 2023। जहां पे हमारे पास में निकल के आ रहा है HP Victus 15 लैपटॉप, जो कि यहाँ पे आ रहा है i5 12 generation processor के साथ में, along with RTX 3050 graphic, चार जीबी के लगे हुए इस लैपटॉप के साथ में। इसको मैं यहाँ पे रेकमेंड करूंगा Lenovo IdeaPad Gaming 3 laptop के ऊपर, जो कि यहाँ पे बहुत ही पुअर सी बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है। ये वाला laptop on the other hand सारे ही सेगमेंट में काफी अच्छी प्रोवाइड कराता है, भले ही वो हो बैटरी लाइफ, भले ही वो परफॉर्मेंस, भले ही वो कूलिंग। इसकी डिस्प्ले भी हमें अच्छी ठीक ठाक देखने के लिए मिल जाती है। तो अंडर 70 के ये वाला लैपटॉप जो अपने साथ में लेके आ रहा है ना भाई, सिक्सटीन जीबी की रैम, फाइव ट्वेल्व जीबी की एसएसडी, काफी ज्यादा सही निकल के आ रहा है। अब ये ना HP Victus 15 लैपटॉप है, अगर आपको सेम प्राइस सेगमेंट में सेल में HP Victus 16 लैपटॉप मिलता है तो आप वो भी ले सकते हैं। 16 वाले में क्या है, यहाँ पे दो फैन ना जो है वो दूर दूर प्रोवाइड करा के रखे हैं, 15 वाले में जो दो फैन है वो पास में प्रोवाइड करा के रखे हैं। तो 16 इंच वाले की कूलिंग और अच्छी होने वाली है और 16 इंच वाले में बड़ी 71 वाट आवर की बैटरी भी मिलती है, तो वो पार्ट भी अच्छा होने वाला है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आपको कोई डील मिल रही हो तो आप मेरे को नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो कि भाई ये वाली डील मिल रही है, क्या ये लैपटॉप लेना बेटर रहेगा कंपेयर टू दिस लैपटॉप, तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा जरूर से कॉमेंट में। इस लैपटॉप का लिंक भी नीचे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। फिर दोस्तों यहाँ पे 70,000 के ऊपर के Laptops के बारे में बात करते हैं, मतलब अमीरी वाले लैपटॉप, जहां पे हमारे पास में नंबर 1 पे निकल के आ रहा है HP का Envy 15 लैपटॉप, जो कि यहाँ पे क्रिएटर एडिशन वाला मैंने पिक करा है with the i5 12 generation processor and RTX2050 graphic। अब ये वाला लैपटॉप ना खास है बिकॉज ये एक OLED डिस्प्ले के साथ में भी आता है जो कि 500 निट्स की ब्राइटनेस प्रोवाइड कराती है। और ये लैपटॉप दोस्तों मैं हाईली रेकमेंड करूंगा अपने क्रिएटर भाइयों को जो कि यहाँ पे वीडियो एडिटिंग करते हैं, जो कि यहाँ पे इवन गेमिंग भी आप इस लैपटॉप के साथ में कर सकते हो, लेकिन उसके लिए मैं आपको गेमिंग वाले ही लैपटॉप रेकमेंड करूंगा। ये लैपटॉप टारगेट करते हैं दोस्तों वीडियो एडिटर्स को, ग्राफिक डिजाइनर्स को, जिनको यहाँ पे लाइट वेट फॉर्म फैक्टर के साथ में अच्छी ग्राफिक परफॉर्मेंस भी चाहिए और यहाँ पे क्रिएट भी करना है, स्केचिंग करनी है, ड्राइंग करनी है, टच स्क्रीन लैपटॉप है, कन्वर्टेबल एज ए टैबलेट भी यूज कर सकते हो। तो बहुत ही कम लैपटॉप इस टाइप के आते हैं जो कि यहाँ पे कन्वर्टेबल होते हैं, थिन एंड लाइट वेट होते हैं और अच्छी परफॉर्मेंस और अच्छा ग्राफिक भी साथ में लेके आते हैं। ऐसे में ये वाला लैपटॉप यहाँ पे फिलहाल 85,000 का अवेलेबल है, सेल में इजीली ये वाला लैपटॉप 80,000 के आसपास का अवेलेबल हो जाएगा। हाईली रेकमेंड करूंगा एंड बिलीव मी गाइस, मतलब इस लिस्ट में ना वैल्यू फॉर मनी को देखते हुए मेरा one of the most favourite laptop ये वाला है। अगर आप इतना एक्सपेंड कर सकते हो ना अपने बजट को, तो मतलब ये लैपटॉप सालों साल चलने वाला है और आपकी सारी नीड्स फुलफिल कर देगा। तो ये थी दोस्तों बड़ी सी list for the laptops that you can buy during the Amazon Prime Day sale 2023। Almost सारे ही प्राइस सेगमेंट के लैपटॉप इंक्लूड करने की कोशिश करी और सारे ही Laptops डेफिनेटली यहाँ पे सेल में बेस्ट प्राइस में आप परचेस कर सकते हैं through the links given below in the description. और इसी तरह की Laptops के बारे में वीडियो हम इस चैनल के ऊपर लाते रहते हैं, जिसके लिए चैनल को दोस्तों आप जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। कोई भी आपका दोस्त लैपटॉप लेना चाह रहा है during the Amazon Prime Day sale 2023, तो उसके साथ आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन है मुझे Instagram पे मैसेज भी कर सकते हैं और फिर मैं आपसे मिलता हूं अपनी अगली वीडियो में।
Oh, it goes onto here.